नमस्कार, आप देख रहे हैं RASHTRA KHABAR. मैं हूं आपके साथ ज्योति सिंह। खबर राजस्थान के पाली जिले की, जहां गांव गुड़ा अखरेज की राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय में सात महीने से पानी नहीं आ रहा है, जिसके कारण बच्चों को भारी किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। यही कारण है कि गांव ग्राम पंचायत की अनदेखी और शिक्षा विभाग की उदासीनता के कारण बच्चों का भविष्य अंधेरे में है, लेकिन प्रशासन अभी भी कुंभकर्ण की नींद सोया हुआ है, जिसके कारण बच्चों को हादसे का शिकार भी होना पड़ सकता है। वहीं चुनाव के वक्त बड़े वादे करने वाली सरकार या ग्राम पंचायत आखिर अब कहां है? ऐसे में इसका जिम्मेवार आखिर कौन होगा? जहां शिक्षा के इस मंदिर में बच्चों के पीने के पानी के भी लाले पड़ रहे हैं। इस दौरान जब बच्चे सड़क पर घूमते दिखे तो उनसे हमने इस बारे में पूछा, इस बारे में बात की तो बच्चों ने बताया कि स्कूल में पिछले सात महीने से पानी नहीं आ रहा है, ना ही इसको लेकर कोई व्यवस्था की गई, जिसके कारण उन्हें मजबूरन स्कूल से निकलकर पानी की तलाश में पेट्रोल पंप तक जाना पड़ता है। वहीं बच्चों को इस कारण सड़क पर हादसा होने का भी खतरा बना रहता है, लेकिन उन्हें फिर भी पीने के पानी लाने के लिए बाहर जाना पड़ता है। प्रशासन की अनदेखी के कारण यह हालात बने हुए हैं। आखिर कब तक बच्चों को स्कूल में पानी की सुविधा होगी, इसको लेकर कुछ कहा नहीं जा सकता। प्रशासन इसको लेकर एक्शन में आएगा या कोई भामाशाह इसको लेकर स्कूल में टैंकर की व्यवस्था करवाएगा, ये तो वक्त ही बताएगा।
दिनों से पानी नहीं है, महीनों से।
हमारे आठ महीनों से पानी नहीं है।
तो इसकी शिकायत स्कूल से हेडमास्टर साहब से की थी या गांव वालों से की थी?
हाँ, सबसे की थी, गाँव वालों से और सबसे की।
लेकिन काम नहीं हुआ?
नहीं।
तो फिर पानी कहाँ से लाते हो?
हम घर से लाते हैं बोतल भरकर, और खाली होता तो पैदल चल के पेट्रोल पंप पर या होटल पर जाते हैं।
नाम क्या है आपका?
हाँ, पढ़ाई करना।
नाम नाम क्या है?
नाम विमला।
की तकलीफ ज़्यादा है?
हाँ ज़रूर।
तो कहाँ से लाते हो पानी?
और पैदल चलते हैं और पेट्रोल पंप और दुकान पर।
कितने महीने से पानी नहीं आ रहा है स्कूल में?
आठ सात महीने से।
सात महीनों से।
अभी तो बच्चों से बोतलें मंगवा रहे हैं। पंचायत को भी अवगत करा दिया गया है, पंचायत में आश्वासन दिया है, लेकिन अभी तक एक महीने से पानी का कोई जरिया नहीं मिल रहा है।
तो इस वक्त बच्चे पानी लेने कहाँ जाते हैं?
अभी तो बच्चे घर से बोतल लेके आते हैं।
और उसके बाद सुना है वो पेट्रोल पंप से वहाँ भी पानी ला रहे हैं।
हाँ, दूर से लेके आते हैं, वहाँ सड़क हादसा भी हो सकता है।
तो इसको लेकर शिक्षा विभाग और पंचायत से बात की थी आपने, पहले भी अवगत कराया या नहीं?
अवगत करा दिया था हमने, पीओ से, सीबीओ से और साथ में पंचायत से भी।
तो फिर भी उन्होंने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है?
नहीं, अभी तक दो, दो बार मैंने मीटिंग भी बुलाई है गांव की, अभिभावकों की और एसएमसी की मीटिंग में भी मैंने प्रस्ताव रख रखा है, लेकिन उसके ऊपर अमल नहीं हो पा रहा।